हम स्कूलों में जाएंगे, कॉलेज में जाएंगे, परिवारों में जाएंगे, लोगों समझाएंगे कि भारफ जैसे देश को आच अर्बों खर्बों रुप्यों का तेल लाना पड़ता है, कोईला लाना पड़ता है हम अगर उर्जा की बचत करें, चाएं बिजली हो, पैट्रोल हो, डीजल हो, कोईला हो, हम देश की ये सिवा कर सकते हैं और साल भर एक अतिरित्त विशे के रुप में मानों इसको लिया कभी मान लीचे हम ले ले, एक आज़ बर्स, कि भी हम आज़ा पार्टी, गाउं गाउं गर गर जाएंगे जिन गाउं में, जिन घरों में, टॉइलेट नहीं है, लोगों को साथ बैटेंगे, सरकारी योजनाओं का लाब पहुंचाएंगे, लेकिन टॉइलेट के बिना कोई घर नहो, इसके लिए हम अगभी हान चलाएंगे ये वो काम है, जो सरकारी नहीं है, और कभी-कभी तो मुझे लगता है, आचारे विनोबाई जी भी कहते थे, अव सरकारी अशरकारी ये गैर सरकारी कभी-कभी ज़्यादा प्रभावी होता है, क्या हम संगषन को ये आदर डाल सकते हैं, क्या हर वर्ष एक सामाजिक विशह है, जो रास्त हित की तराजु पर तोला जाएंगे, जन कल्यान के काम आएंगे, और ऐसी चीज़े खोजी जाएंगे, कभी पानी बचाने का अभियान ले सकते हैं, कभी बच्चियों को सिख्षा देने का अभियान ले सकते हैं, भारती जलता पार्टी अपनी एक नई पहचान इसके साथ और उसके कारण समाज में भी अपनी जड़े जमाने के लिए बहुत सुविदा बढ़ती है, मैं आशा करता हूँ कि नई अध्यक्षर उनकी जब टीम बनेगी, मेरे सुझाओं पर जुरूर विचार करेगी, और जो भी पार्टी निर्णे करेगी, वो निर्णे हम सब कार्य करता हूँ के लिए श्रोमान ने होगा, एक बात निश्वित हैं, हिंदुस्तान की एक विशेस्ता रही है, अन्य दंदों के लिए उनकी कसोटी के तराजू अलग है, उनको नापने के लिए मान दंद अलग है, लेकिन हम अकेले ऐसे हैं, भारती जनता पार्टी, जिनकी कसोटी के तराजू भी अलग है, नापने के लिए मान दंद भी अलग है, ऐसा क्यों है ये तो समय बताएगा अभी तो पता नहीं चलता है कि ऐसा क्यों हमारे साथ हो रहा है लेकिन इस में से भी हम अच्छा कर सकते हैं हमारे लिए अच्छी बात है कि हमें ज्यादा कसा जा रहा है हमारे लिए अच्छी बात है कि हमारे लिए मांदन जरा कठोड रखे जाते हैं हमारे लिए अच्छी बात है कि हमारे लिए ऐसे तरोजु में तोला जाता है जिसका और राजनीतिक दलोग और राजनायताओं के साथ कभी अवसर नहीं आता है हमारे लिए आता है मैं इस चुनोती को स्विकार करता हूँ और हम भारती जन्ता पार्टी ने इस चुनोती को स्विकार करना चाहिए ऐसे कठोर से कठोर मांदन से भी हर प्रकार्थ हमने खरे उतरना चाहिए ना उसके लिए शिकायत है ना उसके लिए कोई भय है और मैं तो 14 साल बराबर तब करके निकला हुआ इनसान अगर राष्टे के लिए समर्वी भाव से काम करें गरीब से गरीब को हमारे नजरों के सामने रख करके निर्णवों की प्रक्रिया चलाते रहें तो कठोर से कठोर कसोटियों से भी हम खड़े उतरेंगे मेरा विस्वास है